नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Pragati Media. जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी लोग परेशान हैं। पूरा देश नहीं बल्कि विदेशों में पूरी दुनिया कोरोना वायरस की वजह से इतनी ज़्यादा परेशान हो चुकी है कि काफ़ी लोगों ने तो उम्मीद तक छोड़ दी है। इसमें किसान से लेके एक बड़ा व्यापारी सभी लोग कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी परेशान हैं। भारत की स्थिति, आर्थिक स्थिति की बात करें या पूरी दुनिया की आर्थिक स्थिति की बात करें तो आर्थिक स्थिति काफ़ी लोगों की खराब हो चुकी है। बड़े बड़े व्यापारी जिनका काफ़ी बड़ा बिजनेस था, फैक्ट्रियां थी और उनके उद्योग में काफ़ी घाटा देखा जा चुका है। अब बात करते हैं 14 अप्रैल। आपको पता होगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने 21 दिनों के लिए LOCKDOWN किया था। इस LOCKDOWN को हम बारीकी से निभा रहे हैं। हम हर प्रयास कर रहे हैं कि LOCKDOWN को सही तरीके से निभाया जाए। जो लोग इस LOCKDOWN में भी भूल चूक कर रहे हैं वह बाहर निकल के LOCKDOWN को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, उस पर कानूनी कार्रवाई भी बहुत तरीके से की जा रही है। इस पर हम चर्चा देखते रहते हैं। हम न्यूज़पेपर या प्रिंट मीडिया में या फिर हम सोशल मीडिया में इसकी खबर आए दिन हम देखते रहते हैं कि LOCKDOWN तोड़ने पर इसके ऊपर क्या कार्रवाई की जा रही है। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने LOCKDOWN तोड़ने में एक मुकाम हासिल कर लिया है। इस तरह से LOCKDOWN को तोड़ा कि पूरी, हमारे पूरे भारत में कुछ समय के अंदर ही कोरोना वायरस की जनसंख्या, कोरोना वायरस की संख्या काफ़ी बढ़ गई है। हम जिसकी बात करें आपको पता ही होगा, हम तबलीगी जमात के बारे में बात कर रहे हैं। तबलीगी जमात क्या था? तबलीगी जमात में जो गलती हुई, एक भूल चूक से गलती हुई थी, उन्होंने जानबूझ के नहीं किया था। इस पे मैं कोई टिप्पणी नहीं देना चाहता कि उन्होंने जानबूझ के किया था या अनजाने में किया था, लेकिन जो भी हुआ बहुत गलत हुआ और जो गलती, इस गलती की सजा हमारा पूरा देश अभी भुगत रहा है और शायद मुझे ऐसा लगता है कि आगे भी इसको भुगतना पड़ेगा। मैं इसके बारे में चर्चा अभी आपको क्यों कर रहा हूँ? मैं इसलिए आपको ये चर्चा कर रहा हूँ क्योंकि आगे की वीडियो में तबलीगी जमात से ही हमारे देश पर किस तरह का खतरा आने वाला है और हम लोगों को भी क्या परेशानी उठानी पड़ सकती है, इसी पे आज हम चर्चा करेंगे। 21 दिनों के LOCKDOWN के बाद में क्या होगा, ये सभी के मन में एक प्रश्न उठा हुआ है। सभी के मन में ये सोचा जा रहा है कि 21 दिन के 14 अप्रैल के बाद में क्या हमारा व्यापार या हमारी जो कंडीशन है या हम जो भी काम करते हैं वो रेगुलरली हो पाएगा, क्या हम ऑफिस जा पाएंगे या हमारा काम हो पाएगा या आप जो भी वर्क करते हैं क्या वो कंटिन्यू हो पाएगा। लेकिन हमारे कुछ आंकड़ों से यह पता लगा है कि 14 अप्रैल के बाद में भी भारत की स्थिति काफ़ी हद तक बिगड़ी होगी।
आज भी आप देख सकते हैं कि 5 अप्रैल के दिन, 4 अप्रैल के दिन ये हाल है। और भारत की स्थिति इस समय हमने देखा है कि corona virus के जो पीड़ित है वो 3000 के आसपास में देखे जा रहे हैं। कुछ समय के ही अंदर corona virus की संख्या काफी बढ़ चुकी है। तो 14 अप्रैल के बाद में क्या होगा? 14 अप्रैल के बाद में क्या corona virus का जो LOCKDOWN लगा हुआ था वो क्या खत्म हो जाएगा? corona virus क्या भारत से हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, या जितने भी लोग पीड़ित हैं क्या वो सभी ठीक हो जाएंगे, या इस पर किस तरह से सरकार कंट्रोल कर पाएगी? लेकिन हम आपको जानकारी के अनुसार बता दें कि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आपका सोचना कहीं भी गलत नहीं है। आप अपने जिम्मेदारियों को व आपके जो असूल हैं उनको आप तरीके से निभाते रहें। 14 अप्रैल के बाद में दो परिणाम दो तरीके से निकाला जा रहा है, आंकड़ों से दो तरीके से निकाला जाता निकाला जा रहा है। तबलीगी जमात के बाद में जब भारत में corona virus की जनसंख्या काफी बढ़ी तो इस पर ये फैसला, दो फैसले निकाले जा रहे हैं। या तो LOCKDOWN की संख्या को बढ़ा दिया जाए, इसकी संख्या को उनचास दिन का कर दिया जाए, जिससे कि भारत सरकार इस पर थोड़ा सा कंट्रोल पा सके, या फिर ऐसा हो सकता है कि 14 अप्रैल के बाद में 3-4 दिन या 5-6 दिन के लिए LOCKDOWN खोल दिया जाएगा, ज़्यादा समय नहीं किया जाएगा, इसमें शायद थोड़े दिन के लिए LOCKDOWN खोला जाएगा और उसके बाद में एक महीने या डेढ़ महीने के लिए LOCKDOWN फिर से कर दिया जाएगा। जिस तरह से हमने रेलवे विभाग की, हमने आईआरसीटीसी की, हमने खुद आ, ट्रेन सर्च की, मैंने खुद टिकट बुक की हुई है, तो हमें ऐसा टिकट अगर बुक हो रही है तो हमें उम्मीद 99% ये है कि 14 अप्रैल के बाद में LOCKDOWN खुलेगा। लेकिन LOCKDOWN खुलने के बाद में आप अगर कोई भी कार्य या अगर आप कोई बड़ी डील करने जा रहे हैं या आपको लगता है कि आपका कार्य कंटिन्यू रहेगा या आप LOCKDOWN के खुलने के बाद में आप बेफिक्र हो जाएं, तो ऐसा आप ना समझें। LOCKDOWN के बाद में भी आप सतर्कता से रहें। 14 अप्रैल के बाद में आंकड़े यही निकाले जा रहे हैं कि 4 से 5 दिनों के लिए ही LOCKDOWN खोला जाए और उसके बाद में एक महीने या डेढ़ महीने के लिए फिर से LOCKDOWN किया जाए। इस पर हमारी भारत सरकार या पूरी दुनिया के जितने भी साइंटिस्ट या बड़े लोग हैं जो इस पर corona virus को रोकने की एक पहल में लगे हुए हैं, वो पूरे प्रयास से लगे हुए हैं कि corona virus हमारे इस समाज से, हमारे इस वातावरण से वह निकल जाए। लेकिन इस समय हमारे सबसे जो ज़्यादा ध्यान देना है वो इसका एक ही एक उपाय है, वो है सोशल डिस्टेंस। सोशल डिस्टेंस की बात करें तो भारत सरकार किस, भारत के नागरिक किस तरह से सोशल डिस्टेंस को निभा रहे हैं ये आप देख ही सकते हैं। हम आए दिन देखते रहते हैं कि लोग झुंड बना के बैठे हुए हैं, आए दिन देखते हैं कि लोग ग्रुप में बात कर रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, मतलब कुछ भी कर रहे हैं। कुछ ऐसे हमने देखे हैं, मेरे जहाँ फ्लैट है मैंने उसके कुछ पार्क के ही पास में देखा तो वहाँ पे लोग कुछ बच्चे क्रिकेट तक खेलते हुए दिखाई दिए। तो सोशल डिस्टेंस की बात करें तो हमारे भारतवर्ष में सोशल डिस्टेंस ना के बहुत ही कम किया जा रहा है। इसमें अगर सोशल डिस्टेंस बात करें तो 60 परसेंट सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखा जा रहा है, लेकिन 40 परसेंट जहाँ पे जनसंख्या काफ़ी बढ़ी हुई है, जहाँ पे कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि लोगों को फैला देते हैं, उनको आ, उनको ऐसा कहते हैं कि सोशल डिस्टेंस से कुछ नहीं होगा, तो वहाँ पे सोशल डिस्टेंस का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा जा रहा है। ऐसी वीडियो हमारे पास में काफ़ी आई है। बाजारों में काफ़ी काफ़ी भीड़ लगी हुई है, बाजार में दुकानें तो बंद है लेकिन काफ़ी लोग पब्लिक घूमी हुई है, घूमने जा रहे हैं लोग, शाम के टाइम टहल रहे हैं झीलों पे या कहीं ना कहीं वो पार्कों में घूमने जा रहे हैं। तो हमें नहीं लगता कि 14 अप्रैल के बाद में LOCKDOWN की स्थिति सुधार आएगा। LOCKDOWN की स्थिति हमें को यही लगता है कि आंकड़ों से कि तीन से चार दिन के लिए LOCKDOWN खुल सकता है, उसके बाद में LOCKDOWN की संख्या को बढ़ाया जा सकता है। तो इस समय अगर आप कोई उम्मीद लगा के बैठे हैं या आप ऐसा सोच रहे हैं कि LOCKDOWN के बाद में आप एकदम फ्री हो जाएंगे, तो ये आपका सोचना गलत है। इस समय आपको धैर्य से और सभ्यता से और अपने पढ़े लिखे का आपको एक प्रभाव समाज को देना है, लोगों को समझाना है, लोगों की सहायता करनी है और हर तरीके से प्रयास करना है कि कोरोना वायरस पे आपका भी एक महत्वपूर्ण असर हो और कोरोना वायरस की लड़ाई में एक आपका बहुत बड़ा योगदान हो। धन्यवाद। जय हिंद।